नवस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां इस एक चीज का दिन में दो बार सेवन कीजिए और पाईए लोहे से भी मजबूत शरीर ये है आज का टोपिक आप सभी के लि लिए उर्जा नजुटा पाने जैसी समस्याएं भी महसूस करने लगते हैं इस्थिती में उन समान्य कारियों को भी पूरा नहीं कर पाते हैं जिनको बाकि लोग सारे दिन बिना किसी परेशानी के कर लेते हैं ये ऐसी स्थिती बन जाती है कमजोरी के कारान अगर आप ठका चक्कर और कमजोरी की समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो आपको इसके लिए अतिरिक्त ग्लुकोज और पोशक तत्वों की आवश्यक्ता होगी ऐसे कुछ प्राकृतिक उपाय भी मौजूद हैं जिनके प्रयोग के बाद आपको कमजोरी और सुस्ति की समस्या नहीं तो आईए आज हम आप सभी को कुछ ऐसे ही तरकीवों के बारे में बता रहे हैं जो घरेलू हैं लेकिन आपके लिए शत्परतिशत लाफदायक हैं शरीर की कमजोरी दूर करने का उपाय है केला जिहां जब भी आप कमजोरी महसूस करते हैं तो एक या दो केले खाएं आप बनाना शेक या स्मूती का भी सेवन कर सकते हैं अपने शरीर को मजबूत करने और कमजोरी को रोकने के लिए एक पके हुए केले को एक चमच शहद के साथ दिन में दो बार खाएं आपको लाब होगा सुस्ति भगाने के उपाय बादाम करता है जिहां दो बादाम एक सुख मिश और बादाम को छील करके खाये इससे लाब होगा शारीर कमजोरी की देशी दवा है आउला जिहां रोजाना सिर्फ एक आउला खाने से आप अपने कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत कर सकते हैं कुछ आउलों से बीज निकाले और ताजा रस निकाले के पाई के लिए खाएं मैंगो मैंगो एक मीठा और रसदार फल है जिसमें एक अच्छी मात्रा में विटामिन खनेज और इंटी ओक्सिडेंट होते हैं आम आहार फाइबर पोटेशियम मैगनेशियम और तांबे का भी एक उतक्रिष्ट श्रोत है ये जब आप कमजोर महसू कोफी करती है कमजोरी में मदद जिहां कोफी में मौजूद कैफीन मस्तिश्क को सक्रिय करता है और आप में ततकाल उर्जा को बढ़ावा देता है कोफी पीने से कोई नुकसान नहीं होता है जब तक आप इसे कम मात्रा में पीते हैं बहुत जादा मात्रा में जो लेते हैं लेकिन अगर आप सही मातरा मिलेते हैं तो ब्लैक टी यानि कि ब्लैक कॉफी आपके लिए फायदे मुन साबित होती है तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं को और बेहद ही महतोपून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों